साथियों, हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हित्में, देश के हित्में, गाउं गरीब के उजवल भविष्य के लिए, पूरी सत्य निष्ठा से, किसानों के प्रती पूर्ण समर्पण भाव से, नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी, लेकिन इतनी पवित्र बात, पूर्ण रुप्षे शुद्ध, किसानों के हित्की बात, हम अपने प्रयासों के बावजूत, कुछ किसानों को समझा नहीं पाए, बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था, लेकिन फिर भी, ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था, कृषी अर्थसास्त्रियों ने, वैज्याकिनिकों ने, प्रगतिशिल किसानों ने भी, उन्हें कृषी कानूनों के महत्वपूर को समझाने का भड़पूर प्रयास भी किया, हम पूरी विनम्रता से, खूले मंद से उन्हें समझाते रहें, अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बाचित भी लगातार होती रही, हमने किसानों की बातों का, उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकिन नहीं छोड़ी, कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था, सरकार उन्हें बदलने के लिए ये भी तैयार हो गई, दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पन करने का भी प्रस्ताव दिया, इसी दोरान ये विशय माननी ये सर्वोचे नयाले के पास भी चला गया, ये सारी बाते देश के सामने हैं, इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा, साथ क्यों, मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए, सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ, कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी, जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य, कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए, आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश परव है, ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है, आज मैं आपको, पुरे देश को ये बताने आया हूँ, कि हमने तीन कुरुषी कानूनों को वापस लेने का, रिपील करने का निर्णे लिया है, इस महिने के अंत में, शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में, इसी महिने में, हम तीन कुरुषी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे, साथियों, मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ, आज गुरु परब का पवित्र दीन है, अब आप अपने अपने घर लोटे, अपने खेत में लोटे, अपने परिवार के बीच लोटे, आईए, एक नई शुरुवात करते हैं, नए सिरे से आगे बढ़ते हैं,